नमस्कार वीकी बीमाराथी नियूज मधे आपले स्वागता है सर्वप्रथम बगुई आचा ठाया घडा मोडी रमाई घरकुल योजनी चा लाभार थे अनना न्याय में उन देने सा थी भाजब्चा राज्य सरकार विरोधत मोर्चा आउटर रिंगरोड परिसराथ आढ़ाय लेले वाहन चालकाची हत्या की अपखाथ बेलतरोडी पोलिसान समोर गुड कायम आणी अवाईद रेती वहातुक करनारा डम पर चालक वा मालका सहब पाचपावली पोलिसान चताब्याथ आचा ठाग घड़ा मोडी नंतर आता सविस्तर वृत्त जिते सम्विधान सवकातुन जिल्ला दिकारी कारिया लयावर मोर्चा काडून रमाई घरकुल योजनेचा लाभार्थानना नयाई देनेची मागनी भाजपचा वतीन करने अताली मोर्चा दर्मैन भारतिय जनता पक्षाचे कारिय करते मोठा संखे ने राज्य सरकार चा विरोधात घोष्णा बाजी करतान ना दिसले मोर्चा जिल्ला दिकारी करले और दाता है आमी अपले माध्य मातून या मोर्चा चा मात्य मातून सरकार ला चेतवी चीतो कि या सर्वसामने दलीच शोची चुपटबठीत राणार्या मानसानना जर त्यांचे हक्काच अनुदान तत्काल प्रभावने मिडाला नाही तर येट्या काला मदे या सरकार चा एकाई मंत्राला पर संपुर्ण महाराष्ट्र मदे भिरू देनार्नाई त्यानना सलो की पड़ो करून तेवला आश्योर राणार्नाई अने मुनुन त्यांचे चाडिस करूर रुपएट्स माक्चा दोन वरशन पासुन्स अपले वडिल बेपत्ता असले ची तक्रायर द्यायला मुलगा पोलिस ठाणाद गेला आसता तैला तैचा वडिलान सा मुर्टे देह वगुन धक्काच बसला ही घटना घटली आहे नागपुरा तिल बेलतरोडी पोलिस ठाणाद नागपुरा तिल वाहन चालक अरून घरडे सुम्वारी रात्री पसुन बेपत्ता हुते दर्म्यान मंगलवारी सकाली एक मुरूत देह आउटर रिंग रोड परीसरा तिल जाडा जुडपात पडू नसले ची माहिती बेलतरोडी पोलिस अनना मिलाली पोलिस घटना स्थरी पोचले असता तैनना घरडे यांचा मुरूत देह रक्ताचा थारोलयात आढ़डू नाला त्या मुले हा संशयास पड मुरूत्यू हत्या हे की अबगात याचा तपास बेलतरोडी पोलिस करता हे पोलिस टेसरा अबगात अबगात स्थरी पोलिस पास तैनना घराण पोलिस टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्स अबगात संशया हे विए। तो शुदात आलास्ता कला पुलिस्ट दिन जा आपका कर्मजारणी ने साइड़ वर्णा ना उर्ण ससा विक्ति आवाला बेटेला तर्सकिनी सलानी के उल्ण बगा यह उल्गा नीटे स्पाट वर राला तनी पोड़त लगिए तेके वडिलत होती हरुन गोपीजन ज़र्ड पुलियरों पीकप चालट मालक आहें किया सामानी जोल अनी असर पिंदल भोत्ता है आनी मुलान कंड अर्शिमाई ते विट्टी किते हैं एक से दारुपन प्याइज आनी गरी एन इनेर्च दंच निस्टिक वह एन होता है त्यामा तल्गात्री को सोधत बतलानी सपाई सं आता पुलिशन में पुलिशन दाकल के ले ला है और पुलिशन तपास करना रे डंपर वर कारवाई करत पाचपावली पुलिशान नी डंपर वर रेती सह चालक वत आचा मालकाला आटक के लिया है मंगलवारी रात्री पाचपावली पोलीस ठानेचा पथक पेट्रोलिंकरत अस्तना त्यानना एका पिवलया रंगाचा वालु भरलेला डंपर दिसला पोलीस अनना त्या डंपरची शंका अलियसता त्याननी चालकाला डंपर थामवायला संगितला व त्याच्या कड़े वालु संबंदी विचार पुसकेली सुर्वातिला डंपर चालक पोलीसान ना उडवा उडवीचे उत्तर दैला लगला नंतर मात्र पोलीसान नी अपला पोलीसी खाक्या दाखाऊतास त्याने ही वालु बीना संगम घाट इथु नानलेची कबुली दिली ही वालू तेने चोरू नानल्याच पोलीसांचा लक्षात येताच, पोलीसांनी तेचा विरुद्ध व तेचा मालका विरुद्ध गुन्हा दाखल करून दोगानाही अटक केली आहे अवैध वालू वाहतुकी मुले अमरियाद रेती उपसा होत असल्याने परियावरनाचे प्रचंड नुक्सान होता हे हीच बाब लक्षात गेता पाचपावली पोलीसांनी शासनाचे जे नियमा हेत त्या नियमा नुसार वालूचा व्यवसाय करावा बेकाईदेशी रित्या करू नए असे आवाहन केले आहे जरका पाचपावली पोलीसांना असे काही बेकाईदेशी राढ़ले तरते वालू माफियानवर कारवाई करतील असा इशारा ही तन्नी दिला काल अमाला पेट्रोली करतांना खो पोस्पिडल जवट एक डंपर दिसला प्यूडा वाज़ा मधि वालू बरले लोगी प्रत्रमांक M.H.I.P.G. 53-20 वालू भगलेली होती अमाला शंकार याने त्याता विचर पुसके लिटा चेकड़ी कि वालू पुठू नानली तुपाय आनली तर तो असंबंद उत्तर द्याल लागला चेकड़ी संपल्च उपशी के लिए तैने सांगेतली कि वालू तैनी विना घाठ विना संगम वालू भालू भगल के लिए तो असित्र प्रकारे वालू वालू करता है यापना वालू वाला काहिया कि वालू कर्माच्यारी तन्न का आवान करताना है नागपुर चे शांती नगर पोलीस ठाणे अंतर गत निर निराया गुणहां साथी काही आरो पिनना अटक करना ता लिया है तर भांडे प्लोट स्थेत एका आरो पिला हत्यार अंसा शांती नगर पोलीस सान्नी आपले ताब्याद घितला है निमान निया पोलीस उपयक्त साइड डिटेक्शन यांचे मार्क देशना खलियावेच शास्त्र बाड़ाद नारे इसमा वर्यूद आमी मुहिम मर्राभी तस्ताना इत्वारी डिटेक्शन यांधिकाने आमाला एक इसम संशास को देते हां दिसुनाला तो आमा पोलीस ना पोलूद आतास्ताना तेला स्टाप्चे मांद तीने पपड़ले आनि तेचे द्रणती गयतली हैसता तेचे दवो शास्त्र मुं आली की तेचे नाव तेने ओन रहें द्रो वर्यूद ऒलि चिंतामन पोकड़े जांधा कुंदन लाल बुप्ता नगर तेने सांगितले तेचे दवर शस्त्र मुरून आले ने आमें देचे विविदम कलम 24, 22 अत्यर काईदा, कलम 1935, मारक्टपुरिस काईदा अफ्रमाने काड़वाई के दिली आये आमी मान्य पोलीस उपायत डिटेक्शन नाकपुर्शार यांचे मारक्टपुर्शन अखले यांचे आडिशान होये शस्त्र वाड़ग नारे हारोपीन ची मोहीं रावित अस्ताना, स्टॉपस पेटोरिकारित अस्ताना बांग्डे प्लाट याठिटाने ये किसम संशास्पत गिता फिरताया अचे गुप्त माहिती मिलाली करिता आमी स्टॉपस चाठिकाने बेलो अस्ता ये किसम आमाला पुण पवूल दाता अस्ताना आमी त्याला पटला परूं पकडली भल आफिकारित अस्ताना आमी त्याला पुण परूं काला परूं पकडली जुआ पुण पकडली संशास्ताना पार आमी त्याला पुलिटेशनिल लागेऊँ नाला थिचावर धूना क्ये रिपड मोहें देगा इतून माहिती गेटली स्ता 36 गोल या ठीगाने तेचावर भर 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 भुड़े चे गुने तसे शरीडा वे रुप्धे चे गुने एकुन अशिव बागाते 15 गुने तेचावर दाखलासले चे आमाला निदर्शना साले आमी तेचावर कलम 54 गुच 113 प्रमाने गुना राखलो परमिंत्या साटक के लिए है मान्य पूलिस उपा एक्ता साहिव डिटेग्शन यांचे अधिशान वे संपुर्णा नाकफुर्ष रामदे अवजशास्त्र बाढाज नहारे एंचल रुद्धा आमी मोहीं रभ्यू तस्ताना, स्टॉक्स आमी एरिया मदे प्रेट्रोलिंग तस्ताना, गुर्तव आत्मी धार्वाद वारे माहिती मिला ली, बस्तर वार एरिया ठीका नहीं कि संशेत रित्यात कि रहता है, आमी सापडा रसुन चला तगद रेतले, एक वर्ष्या करिता नपुर्शरातुन दड़िपार असले चे समधले साध्यावा या मागणान साथी, जिल्ला परिशेदे चा कारियाले असमोर सीटू चे कर्मचारी एकत्री ताले दोन हजार मानन्य केले होते, आनि गटे फ्रवर्थका ना तीन हजार मानन्य केले होते, तर अप्रिल पास अजुन है ते मान्दन मिडालेले नाई, आनि तया निर्णे अनुसार आता पत्र काड़लेला है, ते पन आमाला आगश्ट परेंतस द्याईच, फक्त पास महिनें द्याईच, अइन शना सुधी चा वेडे वर हे लोको मन्तात की फपता पास महिनें चा महिनें चा महिनें काय करनार, आशा घरात काय खानार, आनि लोग आता परेंतस जे काई तेंचा वर वेल होती, जे लोखांस काई कर्ज जालेला है ते कुठुन देनार, आनि आमचा एक 2021 पासुन अध्यापई मिलाली नाई ते पूर्ण देना ते अवी, आनि 2021 चा रोजी आरोगे मंत्रे नी सोबद जालेला बैठकी मदे, 2022 मदे जो पुन्ना 17 शे आनि गटप्रवर्तकाना 17 शे आनि आशाना 15 रूपे जे वहार दिलिया है, तैसा एक उठेस विचार केलेला न आनि परत आमाला द्यावा, मजे तेज बन प्रत पत्र एक कार्ण ने त्यावा, आनि जो आमचा ठकलेला बांदन आहे, चार ते पास महिने पासुन अजुन नहीं आमाला पेमेंड नाई है, पुन्ना कि वाई जे निरने गेत लेलेला है, जे वाडियो दिलेला है, ते अज सब जानना चाहते हैं, मेरा फेवरिट कालर, मेरा फेवरिट देस्टिनेशन, मेरी फेवरिट डिश, पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ, अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है, वो अच्छे तेस्ट तक पहांची जाता है, सुरुची मसाले, खाने में हो रुची, तो घर लाइए सुरुची, अपने सपनों के उडान भरने के इच्छा, तो हर किसी की होती है, पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए, जो देता है, फ्लाइविल एविएशन अकाडमी, एक ऐसा इंस्टिटूट है, जहां पर देन एरपोर्ट हॉस्पिटालिटी और टूरिजम मनेजमेंट, साथ ही यहां कैमपस इंटिव्यू, गाइदेन्स पाइंडस्ट्री एक्सपर्ट, प्राक्तिकल ट्रेनिंग अट एरपोर्ट, एक्सपर्ट फैकल्टी, परसनल ग्रूमिंग जैसे कई सारे बेनफिट्स नाटका बैंक नागपूर गेद दोन सम्शरीत आरोपिनना अटक केली गाड़ी का सर्च के तो गाड़ी के पीछे मैटेडोर में कुल गवर्मेंट के रासन के सत्तर बूरे कुल तिन टंग चावल ध्मिना कागज पत्र से प्राप्त हुआ हमारे पतक येपिया बावल को इसमें संकाय किये डोवर्मेंट का रासन का चाव होंगा इसलिए उसको पुलिस हक मेला पुलिस टेसन तरसी मेला के जब तक ही है अभी food distributing officer इनको letter दिया है और उनको जाज के बाद आगी कारवे की जाएंगे नागपुर महानगर पाली के द्वारे विद्यार्थें साथी चा शैक्षणिक करियर मार्गदर्शन केंद्रा से उद्खाटन माब और दयाशंकर तिवारी अंचा हस्ते पार पढ़ला है मार्गदर्शन केंद्र सोमवार बुधवार वशुक्रवार सकाई अकराते दोन वाजे परेंत विद्यार्थेंचे सेवे साथी खुला रहेल नाखपुर महानगर पालीके द्वारे गर्जु विद्ध्यार्थैन साथी शैक्षनी करियर मार्गदर्शन केंद्र सुरू करने ताला आहे या मार्गदर्शन केंद्रा द्वारे विद्ध्यार्थैन चा काउंसिलिंग करने त्ये या मार्गदर्शन केंद्राच उध्गाट और महापोर दयाशंकर्तिवारी यांचा हस्ते करने ताल असुन। हे मार्गदर्शन केंद्रा सोमवार बुद्धवार्व शुक्रवारी सकाड़ी अक्राते दोन वाजे परियंत विद्ध्यार्थान करिता खुल रही। नाखपुर महानगर पलिकेचे माध्यमातना विद्ध्यार्थान साथी आमें कौंसिलिंग सेंटर उध्गाटित केला अनि ता कौंसिलिंग सेंटर ला चांगला प्रतिसाद मिडाला जे गरीब विद्ध्यार्थी जन्ना ओनलाइन चे सिस्टम समझत नाई जन्ना काई कि मा मिडालीला प्रसेंट प्रमाने कोंटी चोईस भरायची हे कड़त नाई ते एकड़े यहन स्वता आमचा कड़ना मार्गदर्शन घेतात अनि एक समाजिक संस्ताचा मानोस उमेश कोठारी निशुलुकत्याचा मार्गदर्शन करतो त्याला चंगला प्रसे अर्मिडालानें तर विध्यारतिंची चंगला संक्यालनें तर माज़े डोक्यात एक विशासा होता कि एक सीनियर सिटिजन साथी अनि सोबता जे एक सर्विसमेन यहनचे साथी स्वत्दा ही विवास्ता उभी वावी त्या द्रस्टिनें एक अप्टुबर ला सीनियर सिटिजन डे होता त्या साथी सीनियर सिटिजन कांसिल आफ नागपूर नागपुर रिष्टिक ची जे सीनियर सिटिजन कॉंसील है त्याचे लोगों डॉक्टर रिवतकर यांचा नेतरत्वात मला भेटायले आले अधरनी खर्चे जी जी अद्धिक स्यात्य बेटायले आले त्याचे डोक्यात सीनियर सिटिजन चा एक कारेक्रम घ्याईचा होता पुरानी बिल्डेंग, एक डिपार्टमेंट, दुसरा डिपार्टमेंट, कड़त ना कड़ता आना एकड़े तिकड़े फिरावा लागते तानची गैर सोई नाई जाली पाईजे मनुन एका कक्षाद जियर सिनियर सिटिजन ची कंप्लेंड आली शिकायत आली आज आज आमी उद घाटन केला दर मंगल वारी आणी गुरवारी आठोड याथ दोन दिवास सिनियर सिटिजन या कक्षाद येतिल तैनची जेवड़ी मंगनी आये तैनची शिकाये तैनची सर्व एका ठिकाणी एकात्र करना तेल आणी डिपाइट्मेंट वाई तैची स्क्रूटनी करून महानगर पाल काचाया महापार कारलात नहीं तैया समस्या सा निराकरन करने चा दिशेन आमी वाट चाल करू याच्या मोड़े सीनियर सिटिजन ला मोठा दिलासा में असा मला वाटते एक बाब मी बोलू इच्छी तो जेवा आमी कॉंसिलिंग सेंटर उगरला होता तिवा आमाला वाटते होता मुलांची आमाला फक्त कॉंसिलिंगाच कराया ची है पन एक वेगड़ा सोशल कॉज आमचा कड़े लक्षा ताला महानगरपाली का चे गरिब विद्धारती महानगरपाली के जा कॉंसिलिंग सेंटर मदे आले आनि अमित्यान कॉंसिलिंग के लिए तो जे OBC वर्ग आहे एड्मिशन साथी क्रिमी लेयर सर्टिफिकट नितान तावश्य कसतो और कोंते ही विद्धारती काड़े क्रिमी लेयर सर्टिफिकट नहोता मग मि महानगरपाल के चे समाज कल्लान विभाग कलेक्टर ओफिस सोबद बोलों महानगरपाल के चे शाडे या प्रक्रिये चा मादमत ने आंखिन काई अमरत निगाला तो ते सुधा आमी करू असी मी गवागी देता ह। नागपुर शाहर अमली पदार्थ मुक्त करने साथी पोलिस विभागाने मोहिम सुरू के लिया है। पोलिस आयूक्त अमितेश कुमार आणी सहा पोलिस अधिक्षक अस्वती दोर जे यानी गुनेश आखेला विशेश कारवाई करनाचे निर्देश दिले। तसेच सर्व अमली पदार्थ विक्रित आनवर कड़क कारवाई करनास सांगितले। अमली पदार्थ विक्रते वो मध्यपान करनार्यान बाबत कोणा कड़े काही माहिती असल्यास गुनेश आखेला तेशी माहिती द्या अशिविनांती गुनेश आखेचा वतीने करनाताली आहे। गेला काई जुशान पस्टन नाकपूर शहरा मधे आमली पदार्थांच सेवन नाणी येचा बदल विक्रत प्रकार चे माहिते आमचा परंते येत होत्या। या माइटांची गंभीर पने दखल गेत नाकपूर शहरा चे पोलीस आयुकता है अमितेश कुमार सर आणी एडिशनल सीपी श्री फुलारी सर यांचा मार्गदर्शना खाली आमी 33 पोली स्टेशन चा 33 टीम्स बन्नून तसस क्राइम ब्रांच चा 5 टीम्स बन्नून। आशा साधरन 41 टीम्स बन्नून आमी एका रात्री मधे परवादिश्री संध्यागरी सहाव असता ही मोहिम सुरू के ली आणी रात्रबर ही मोहिम चाली आणी त्या मधे आमी पूर्ण नाकपूर शहरा मधे एकुन 51 गुने दाखल के ले त्या 51 पेकी 46 गुने है सेवना विक्री कि माँ जवल बालगने चा गल्मान चा अंतरगत आमी दाखल के ले ले आहे या सरो गुन्यान मधे 66 आरोपिन आमी आटक के ले ले आहे आणी तैंचा कडून सुमारे 1 लाख 18,422 रुक्यान सा अमली पदार्थां सा मुद्दे माल आदेखिल आमी जबत के ले ले है तर माना नहीं वाटत की राज्जा मधे कि मां इतर कुठी देशा मधे एका दिवसाथ 51 गुन्हे दाखल करनेची कारवाई ही कुठे केले ले ले आसनारे अमाला आसवाटता की ही मुईमेची सुर्वाता है आणी या मुईमे द्वारे आमी आमली पदार्थ बालगनारे सेवन करनारे विक्री करनारे पेडलर्स यानना हा आमसा एक अट्यंत स्ट्रॉं आसा संदेश आहे कि इतुन पुडे नाकपूर शहरा मधे आमी हैंचे धंदे चालो देना नहीं है तानी ही कारवाई आशिच गंभीर कारवाई आमी वारंवार ड्राइव ग्यून आमी करत नाकपूर चो तहसिल पोलिस ठाने अंतरगत वीज बिला ची ठकबा की वसूल करना साथी गिलेले विद्ध्यूत विभागा चा कर्मचार्यान सोबत दोन भावान ची जोरदार हाना मारी जाली एका कर्मचार्याला काठी ने मारुन जक्मी केले वाहन फोटने ची धंकी दि गुपता आणि गवरवानन गुपता यंचा समाविशा है हरीश कांधिबाक कारियालायात काम करतो मंगलवारी सकाई कर्मचार्यान सहब परिसरत जाउन ठकित बिलाची रक्कम जमा करून कारवाई करनास गेला होता गुपता बंधुन नी 20 बिल भरले नाही किमान 15 टक्के रक्कम भरलान अंतरच 20 वाहीनी सुरू करनाची सूचना 20 कर्मचार्यानी केली यामोय दोगही चीडले सतीषने हरीशले शिविगाल करून काठीने मारहान केलाने तेचा हाताला गंभिर दुखापत जाली गवरवने हाता दगड उचलला कारवाई केले अस गाड़ी फोड अधिकारंचे सौरक्षन संदर्भातिल प्रकरण जनहीत याचिकेत परिवर्थित केले आहे व्यवसाईक मुकेश शाहू याचिका दाखल केली असता नयाधिश सुनिल शुक्रे व अनिल पांसरे याचिकेतल मुद्यान वर व्यापक विचार होने गर्जित्च असलेच सांगितले व्याचिका करत्याले 17 नवेंबर परंत नियामा नुसार जनहीत याचिका दाखल करना सांगितले याचिकेत सांग्न्याताले की देह विक्री सार्खा व्यावसाय कुठले ही सार्वजनिक स्थान, शाला, रुगनालाईव, धार्मिक स्थर जवलून 200 मिटर चा परिसरात करता येत नाही त्या मुले पोलीस आयुकतानी 25 अगस 2021 ला अधी सूचना जारी करत लकडगंस पोलीस अंचा मदतीने गंगा जमुना इथे रहानार्या महिलानना तिथुन बेघर केल याचिका करत्याने या अधी सूचने चा वैधतेला आवहान दिला आहे याचिका करत्याचे मनने आहे कि अधी सूचित नसलेल्या परिसरा मधे देह विक्री करने गुणा नाही त्या मुले पिडीत महिला गंगा जमुना वस्ती मधे रहून इतर ठीकानी देह विक्री करू शक्तात त्या मुले त्यांचा रहात्या घरी छापाटाकून गुणे नोंदविता येनार नाही तर तेथिल महिलांचे पुनर्वसन करने आत्यावे मात्र वस्ती सील करून येथिल महिलांचा मुलभुत अधिकारांचा उल्लंगन करू नहे गंगा जमुना परिसरा था व्यवसाय अनेक वर्षान पासुन सुरू आहे। गंगा जमुना परिसरा था व्यवसाय अनेक वर्षान पासुन सुरू आहे।